नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका हमारे uniqueonlineguru में। दोस्तों आज हम लोग बहुत अच्छी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। इतनी अच्छी टॉपिक है कि जो कि आप सोच नहीं सकते, आपके लाइफ में यूजफुल, आप डेली यूज करते हो यार, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे स्टूडेंट हो, चाहे पब्लिक, चाहे सोशल, कुछ भी नेटवर्क हो, किसी भी नेटवर्क की बात कर लें, कोई भी इंडस्ट्री की बात कर लें, स्कूल स्टूडेंट की बात कर लें, कॉलेज स्टूडेंट की बात कर लें, सबकी बात कर रहे हैं, सब लोग यूज करते हैं क्या? फेसबुक। क्या यूज करते हैं भाई? फेसबुक। आजकल तो सारे अपने इमोशंस भी लोग कर दे रहे हैं पोस्ट उसी पे, कर दे रहे हैं कि नहीं कर दे रहे हैं? कर दे रहे हैं ना। तो इसी की चर्चा हम लोग करने वाले हैं कि ये कहां से स्टार्ट हुआ, कहां तक गया, कितने यूजर्स हैं, क्या रिस्ट्रिक्शंस है, सारी अपडेट्स हम लोग देखने वाले हैं इसी वीडियो में। दोस्तों आप लोग बस इस छोटी सी वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। देखिए दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं फेसबुक की। किसकी बात करने वाले हैं? फेसबुक की बात करने वाले हैं। तो एक मैं बताऊं कि एक सोशल मीडिया नाम का एक वर्ड होता है। क्या होता है? एक होता है सोशल मीडिया नाम का वर्ड। इस सोशल मीडिया के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, जल्दी बताइए। सिर्फ और सिर्फ हम अपने दोस्तों को बढ़ा ही नहीं सकते हैं। लोग कहते हैं कि हम सोशल मीडिया फ्रेंड्स बनाएंगे। क्या कहते हैं लोग? कहते हैं कि हम सोशल मीडिया पे फ्रेंड्स बनाएंगे। तो सही बात है भाई, हम अपने सोशल मीडिया से क्या करते हैं, दोस्तों को इनवाइट करते हैं, दोस्तों को एक्सेप्ट करते हैं, कंफर्म करते हैं, दोस्तों को क्रिएट करते हैं। भाई हम फॉरेन के भी दोस्त बना सकते हैं, इंडिया के भी दोस्त बना सकते हैं, अपने स्टेट के भी, यूपी के भी। मतलब अब ये समझो कि आप अपने घर के फैमिली को भी अपना दोस्त बना सकते हो फेसबुक के माध्यम से। आप अपनी बात भी पहुंचा सकते हो सोशल मीडिया के माध्यम से, चाहे वो फेसबुक हो, ट्विटर हो, इंस्टा हो, टेलीग्राम हो, कुछ भी हो यार, सब जगह पे आप अपनी बात अपने दोस्तों तक पहुंचा सकते हो। अपने इमोशंस शेयर कर सकते हो, अपने इमोशंस भी शेयर कर सकते हो। आप किसी भी सोशल मीडिया की बात कर ले, हम लोग अगर एग्जांपल की बात करें तो सोशल मीडिया के अंदर क्या आता है, सबसे पहला नाम और सबसे पुराना जो सोशल मीडिया का नाम आता है वो है हमारा क्या, फेसबुक। सबसे पुराना भाई, सबसे पहले अगर कोई सोशल मीडिया बना था तो वो हमारा कौन सा था, फेसबुक था। तो हम लोग इसी की चर्चा करने वाले हैं फेसबुक की। इसमें काफी चीजें आती हैं सोशल मीडिया में, हमारी चीजें आती हैं, तो वो सारी चीजें आप लोग जानते हो। व्हाट्सएप का नाम सुना ही होगा, मैसेंजर का नाम सुना ही होगा, इंस्टा का नाम सुना होगा, टेलीग्राम का नाम सुना होगा, गूगल प्लस का नाम सुना होगा, ट्विटर का नाम सुना होगा। ये सारे हमारे क्या हैं, ये सारे के सारे हमारे सोशल मीडियाज हैं। हम बताएं, अगर हम फेसबुक की बात कर लें तो 2004 में, कब? 2004 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट था। 2004 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का एक हमारा क्या था, स्टूडेंट था। क्या था हमारा? एक स्टूडेंट था जिसका नाम था मार्क जुकरबर्ग। क्या नाम था भाई? फिर से सुनो, फिर से सुनो, एक बार फिर से सुनो, मार्क जुकरबर्ग। जान लो आप लोग भी, मार्क जुकरबर्ग, ठीक है। क्या नाम था इनका? मार्क जुकरबर्ग था। यहां पे जी है, ध्यान रखना, मार्क जुकरबर्ग था। इन-, इन्होंने क्या किया कि फेसबुक का निर्माण किया, फेसबुक का निर्माण किया और मोबाइल कंपनी ने इसको क्या किया, इसको एक प्रोफेशन बना दिया। आज के समय में कोई भी आप फोन खरीदते हो, एमआई का खरीदते हो, एप्पल का खरीदते हो, वीवो, पचास तो फलान डेकान जो कंपनियां आ गई हैं, सबका किसी का फोन खरीदते हो, उसमें आपको फेसबुक फ्री मिलता है भाई। मिलता है कि नहीं मिलता? अब सोचो ये कंडीशन आ गई है कि आप पांच हजार रुपए की भी मोबाइल फोन खरीदते हो तो आपको फेसबुक का एप्लीकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट भी इंस्टॉल्ड मिलता है। मतलब आपको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं, वो सिस्टम सॉफ्टवेयर हो गया है। अगर आप लोग को एप्लीकेशन और सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक पे आप क्लिक करके एप्लीकेशन और सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में ब्रीफली जान सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, फेसबुक की बात हम लोग कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? फेसबुक की बात कर रहे हैं। तो इसको क्या है कि एक बात और जानो कि अस्सी परसेंट लोग इसको फोन में ही यूज करते हैं। हमारे इंडिया वर्ल्ड लेवल की बात कर रहा हूं मैं, अस्सी परसेंट जो यूजर्स हैं वो फोन में यूज करते हैं भाई। कहां यूज करते हैं? फोन में यूज करते हैं। इस समय एक सौ पचास मिलियन लोग जो है इसको यूज करने वाले हैं। कितना कितना कितना? एक सौ पचास मिलियन, यानी मतलब पचासी करोड़ से भी ज्यादा लोग इसको यूज करने वाले हैं। कितना? पचासी करोड़ से भी ज्यादा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह कि जो हमारा फेसबुक होता है वो सैंतीस लैंग्वेजेस को समझता है। कितना कितना कितना? सैंतीस भाषाओं को समझने वाला हमारा फेसबुक सोशल मीडिया सबसे ग्रेट है, सबसे पुराना है और सबसे अच्छा है। इसमें एक रिस्ट्रिक्शन होता है। क्या रिस्ट्रिक्शन होता है यह भी जान लो आप लोग। सबसे बड़ी बात तो यह कि आप सारी चीज शेयर कर सकते हो, टेक्स्ट शेयर कर सकते हो, फोटो शेयर कर सकते हो, वीडियो शेयर कर सकते हो, अपने इमोशन शेयर कर सकते हो, स्टेटस लगा सकते हो, स्टोरी ऐड कर सकते हो, सब कुछ करते हो फेसबुक पे यार, करते हो ना। लेकिन एक रिस्ट्रिक्शन होता है थर्टीन ईयर, मतलब अगर आप तेरह साल से कम के हो तो आप फेसबुक आईडी क्रिएट नहीं कर सकते। बात समझ में आई क्या बोला हमने? फिर सुनो, आप अगर तेरह साल से कम के हो, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो तेरह साल से थर्टीन ईयर से कम होती है, तो आप फेसबुक अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते। और दूसरी बात, ये हमारा जो होता है ये फ्री होता है, कोई चार्जेबल नहीं होता है। मींस क्या हुआ कि जो हमारा फेसबुक होता है उसकी आईडी फ्री ऑफ कॉस्ट आप क्रिएट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है यार। आप एक नहीं चार बनाओ, झूठे ही दूसरे बना लो, आजकल तो पता है ना, लड़के की जगह लड़कियां बना लेना, लड़के की जगह लड़के बना के दूसरे में आप, आपस में लोग मस्ती करते होता है ना ऐसा। आपके साथ भी केस हुआ होगा, हैकिंग भी हो रही है आजकल फेसबुक की, काफी सारे हैकिंग्स। तो बहुत सारी चीजें हैं फेसबुक के अंदर। देखो इसमें हम लोग कर क्या सकते हैं, अगर ज्यादा यूजर्स, आपको पता है कि पांच हजार ज्यादा इसमें हम लोग फ्रेंड नहीं बना सकते। कितना? चार हजार नौ सौ से ज्यादा इसमें फ्रेंड हम लोग क्रिएट नहीं कर सकते। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, लोगों को फॉलो कर सकते हैं, चाहे वो किस कोई भी हो, चाहे कोई बढ़िया सेलिब्रिटी हो, कोई वीआईपी हो, कोई पॉलिटिशियन हो, कोई आपका फ्रेंड हो, कोई भी हो, सबको आप ऐड कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो और यूज कर सकते हो। तो ये हमारा होता है फेसबुक। उसके बाद की बात करें, अगर हम लोग इसका यूज बताएं तो दोस्त जो हमारे फ्रेंड्स हैं अपने में ही इसे यूज करते हैं, हम भी यूज करते हैं, मेरा फ्रेंड भी यूज करता है, चाहे वो फॉरेन का हो, चाहे वो इंडिया का हो, चाहे वो कहीं का भी हो, हम लोग उसे यूज करते हैं, हम उसको फ्रेंड अपना बना लिए हैं। हम अपना जो अपने परिवार को भी इसमें जोड़ सकते हैं, अपने फैमिली मेंबर्स को भी इसमें जोड़ सकते हैं। स्कूल कॉलेज में एक पेज बनाया जाता है, बिजनेस पर्पस से भी तो फेसबुक यूज कर सकते हो यार। बिजनेस पर्पस से आपको कोई एडवर्टीजमेंट करना है तो गूगल को पैसा पे करो। गूगल को क्या करना पड़ेगा, पैसा पे करना पड़ेगा। जैसे ही आप गूगल को पैसा पे करोगे वो आपको एक एरिया जो है रिस्ट्रिक्ट करेगा, उस एरिया के अंडर आप क्या कर सकते हो, अपना एडवर्टीजमेंट विस्तार विस्तारित रूप से ऐड कर सकते हो अपने कंपनी का, अपने इंस्टीट्यूशन का, किसी भी चीज का। तो उस पेज को बना करके क्या कर सकते हो आप, कर सकते हो। कोई संस्थान है, कोई एनजीओ है, कुछ भी है, कोई इंस्टीट्यूशन है, कोई स्कूल है, कॉलेज है, कुछ भी है, हर जगह पे एक पेज बनाया जाता है। उसी पेज के माध्यम से एक ग्रुप बनाया जाता है, उसी ग्रुप के माध्यम से अपने स्टूडेंट्स तक, अपने, अ, अपने स्टाफ तक, अपने मेंबर्स तक क्या करते हैं लोग, सारे डिटेल्स को पहुंचा पाते हैं। तो हमारा फेसबुक बहुत यूजफुल है दोस्तों, बहुत ही यूजफुल है, इतना यूजफुल। हाँ, लेकिन एक बात जानना भाई, इसमें काफी सारी कमियां भी होती हैं। खोलते हैं लोग एक मिनट के लिए, देखते हैं बीस मिनट। तो दोस्तों ये हमारा है फेसबुक। बाकी अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना है तो आप लोग बिल्कुल कमेंट करें, आपके कमेंट का वेट करते हैं। जैसे ही आपका कमेंट आएगा मैं आपके कमेंट को देखूंगा और उसी के बेस पे मैं दूसरा वीडियो भी बनाऊंगा। आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।